आज हम लोग पान के प्लांट को किस तरह से सिर्फ एक पत्ती से, सिर्फ एक छोटी सी कटिंग से किस तरह से पान का प्लांट उगाना है, फेल प्रूफ तरीका हम सीखने वाले हैं, तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। तो पान के प्लांट को कटिंग से उगाने के लिए सबसे पहले हम जानते हैं कि किस तरह से हमने कटिंग पान के प्लांट की लेनी है ताकि हमारा प्लांट बहुत ही आसानी से उग जाए। अगर आप गलत तरह से कटिंग लेंगे तो फिर प्लांट को उगने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, इसीलिए सही तरीका जानना बहुत ज़रूरी है। तो हमेशा जब भी हम पान के प्लांट की कटिंग लें, कोशिश करें कि उसके अंदर नोड ज़रूर हो। जो स्टेम होता है उसके अंदर एक उभरा हुआ पोर्शन होता है, एक उभरे हुए जो जगह होती है जहाँ से नई पत्तियाँ निकलती हैं, उसको हम नोड एरिया बोलते हैं। तो जब भी हम पान के प्लांट की कटिंग लें तो उसके अंदर नोड होना बहुत ज़रूरी है। नोड से ही नई रूट्स निकलेंगी और वहीं से नई ग्रोथ स्टार्ट होगी। तो आप भी कोई नोड्स वाली जगह ही लीजिए, सिर्फ एक छोटी सी, सिर्फ एक ही नोड हो तब भी चलेगा, बहुत ज़्यादा नोड्स की ज़रूरत नहीं है। सितंबर का मौसम जो है बहुत आइडियल मौसम होता है किसी भी प्लांट को कटिंग से उगाने का। तो इस समय जो है आप सिर्फ एक पत्ते की कटिंग भी लेंगे तो वो भी बहुत आसानी से लग जाएगी पान के प्लांट की। तो नोड वाली कटिंग हमने ले ली है, कम से कम दो से तीन कटिंग्स आप लेने की कोशिश कीजिए। हालांकि सितंबर अक्टूबर के मंथ्स में पान के प्लांट को कटिंग से उगाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी रूट्स ले लेता है ये प्लांट, लेकिन फिर भी कम से कम दो से तीन कटिंग्स लीजिए ताकि अगर आपकी एक दो कटिंग अनसक्सेसफुल भी हो जाए तो कम से कम कुछ और कटिंग्स में रूट्स आ जाएँ। तो इसीलिए ज़्यादा कटिंग्स लीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं पानी की। अब हम जो इसकी कटिंग्स हैं उसको पानी में उगाएंगे। तो उसके लिए मैंने कांच का एक कप लिया है। आपको कोई भी बर्तन ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा गहराई वाली बर्तन होने की ज़रूरत नहीं है, शैलो सा कोई भी कप भी आप ले सकते हैं। इसके अंदर मैंने पीने वाला पानी भरा है। पीने वाला पानी इसलिए भरा है ताकि उसमें बैक्टीरिया जो है जल्दी से डेवलप ना हो, जो हमारे कटिंग्स को नुकसान ना पहुँचाएँ। इसके बाद मैंने टर्मरिक पाउडर लिया है। ये हल्दी का पाउडर है, ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को काफ़ी ज़्यादा कम करता है और एक नेचुरल रूटिंग हार्मोन का भी काम करता है। हालांकि जब भी हम किसी प्लांट को कटिंग से उगाते हैं तो हम हर बार हमें एक टर्मरिक पाउडर लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ पानी में या सिर्फ किसी भी स्टेम को मिट्टी में गड़ाने से भी रूट्स बन जाती हैं। लेकिन अगर हम किसी रूटिंग हार्मोन का, किसी रूटिंग पाउडर का इस्तेमाल करते हैं तो उससे और ज़्यादा वो मेक श्योर करता है कि प्लांट में कटिंग जो है, कटिंग के अंदर हमारी रूट्स जल्दी से डेवलप हो जाएँ। तो इसलिए टर्मरिक पाउडर लिया है, बहुत ज़्यादा टर्मरिक पाउडर नहीं लिया है मैंने, सिर्फ उसका जो वन फोर्थ टी स्पून होता है उसको उतना ही लिया है मैंने, और उसको एक छोटे कप के, छोटा कप है ये, उसके अंदर मैंने इसे अच्छी तरह से मिला दिया है। और अब हम जो कटिंग्स हैं उसको इस पानी के अंदर, मिक्सचर के अंदर हम डुबो के छोड़ेंगे कम से कम छः से सात घंटा। छः से सात घंटे के बाद हम जो है इसके पानी को चेंज करेंगे और साफ़ पानी, जो पीने वाला साफ़ पानी है वो ले लेंगे और उसके अंदर कटिंग्स को डुबो के छोड़ देंगे। ये जो पानी है इसको हमने डेली बेसिस पे चेंज करना है। इस पानी को आपने सड़ने नहीं देना है, इस पानी को आपने डाले नहीं रखना है इसके अंदर, वरना ये प्लांट धीरे धीरे जो ये पानी है ये ग्रीन कलर का हो जाएगा, सड़ने लग जाएगा और हमारी प्लांट की जो कटिंग्स हैं वो भी गल सकती हैं और उनमें रूट्स हो सकता है डेवलप ना हो। तो ऐसा ना हो, इसलिए हम डेली बेसिस पे इसका पानी चेंज करेंगे। और साथ में आपने इस जो कटिंग वाला जो कप है इसको हमने इंडोर रखना है, आउटडोर इसको ना रखें, आउटडोर अभी रखना अवॉइड करें, इसको मैं इंडोर रखने वाला हूँ।
इंडोर इस कटिंग को रखने के बाद हम 10 से 15 दिन में फिर से मिलते हैं। दो से तीन हफ़्ते के बाद स्टेम जब हमारी पानी में डूबे हुए दो से तीन हफ़्ते हो गए हैं, उसके बाद आपको इस तरह से नई रूट्स जो हैं सफ़ेद रंग की हेल्दी रूट्स डेवलप होती हुई नोड एरिया में से नज़र आने लग जाएँगी। ये जो स्टेज है, इस स्टेज पर आप इस प्लांट को मिट्टी के अंदर ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं प्लांट को कि सिर्फ़ पानी में ही उगाना है तो पानी के अंदर उसे रहने दीजिए और ये प्लांट धीरे धीरे स्टेम्स भी इसके अंदर से नोड एरिया में से डेवलप होनी शुरू हो जाएँगी। तो मैं आपको आज ये मिट्टी के अंदर इसके बाद ट्रांसप्लांट करके दिखाऊँगा। जो पान का पौधा है, वो थोड़ा सेंसिटिव प्लांट है गर्मी से। गर्मी में थोड़ा सेंसिटिव प्लांट बन जाता है अदरवाइज़ वैसे बहुत आसानी से चल जाता है। वाइन वैरायटी का प्लांट है, बेल की तरफ़ फैलता है तो उसको जो सॉइल है, हमने थोड़ी सॉफ्ट सॉइल उसको देनी है। बहुत ज़्यादा हार्ड सख्त सॉइल ऐसी सॉइल जिसके अंदर पानी ठहरता हो, ऐसी सॉइल हमने नहीं देनी है। तो वेल ड्रेनेज सॉइल हमने तैयार की है इस प्लांट के लिए। इसके लिए अंदर जो है, हम बहुत ही ध्यान से उंगली से होल करके बीच में बहुत सॉफ्टली बहुत आराम से हम जो है कटिंग को रख देंगे। रूट्स जो हैं स्टेज पर बिल्कुल भी डैमेज नहीं होनी चाहिए। रूट्स अगर डैमेज होंगी, बहुत आप रफली अगर हैंडल करेंगे तो हो सकता है हमारा प्लांट चले ना। तो प्लांट को ध्यान से ट्रांसप्लांट करने के बाद हम इसको जो है अभी भी स्टेज पर भी छाया में ही रखेंगे एक महीने के लिए। आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं आर्टिफिशियल लाइट्स के नीचे या फिर आप इसे किसी बड़े प्लांट की शेड में रख सकते हैं। सीधा से तेज़ धूप में हमने नहीं रखना है। और वाटरिंग का हमने खास ख्याल रखना है, मिट्टी को सूखने नहीं देना, मिट्टी सूखेंगी तो जड़ें जो हैं वो ठीक से डेवलप नहीं हो पाएँगी। और एक महीने के बाद, दो से तीन हफ़्ते के बाद आप देखने लगेंगे प्लांट में नई छोटी छोटी स्टेम्स भी बननी शुरू हो जाएँगी और आपका प्लांट अच्छी तरह से ग्रोथ करने लगेगा। उसके बाद आप उस स्टेज पर उसको किसी बड़े पॉट में ट्रांसप्लांट करते हैं, कर सकते हैं और आपका फाइनल जो ट्रांसप्लांटेशन प्रोसेस है वो पूरी तरह से सक्सेसफुल और कंप्लीट हो जाएगा। तो ये तो था पान के प्लांट को सिर्फ़ एक पत्ती से, एक छोटी सी स्टेम से उगाने का फेल प्रूफ तरीका। मुझे उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और अगर कोई भी आपका डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching. फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।